नमस्कार खेल समचार में आपका स्वागत है मैं हूँ मुके शुक्ला और आईए बुलेटिन की शुवात करने से पहले एक नजर डालेते हैं स्वागत की सुर्खेबर भारतिये टेस्ट बल्लेवाज प्रित्फिश शौफ दो टेस्ट में हुए फेल बी सी सी आई ने लगाया आठ महीने का प्रतिबर थाइलेंड ओपन बैडमिंडन टौर्णमेंट में आज महीला एकल में साइना नेवाल उतरेंगी कोड़ पर वहीं पुर्श्वर में पांची वर्ता प्राप्त के दामिश्रकान पहले दौर में वैन पैंक बो से भिड़ेंगे और उलम्पिक पदग विजेता पहलवान साक्षी मलिक ने 2022 में होने वाले राष्टमंडल खेलों का बहिश्कार करने की भारतिया उलम्पिक संग की अपील का नहीं किया समर्थन साथ ही प्रतियोगता से निशाने बाजी को हटाने को माना अनुचत और खबर इस सार से सबसे पहले बात प्रित्वी शौक की करें तो बिसी सी आई ने यूवा क्रिकेटर प्रित्वी शौक को डोपिंग के दोशी पाए जाने के कारण आठ महीने के लिए सस्पेंट कर दिया है बिसी साई की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार शौ ने अंजाने में एक प्रदीबंदित पदार्थ का सेवन कर लिया था जो आम तोर पर खासी की दवाई में पाए जाता है हाला की शौक का सस्पेंशन अबीते मार्च से लाग होगा यानि उनका ये सस्पेंशन 16 मार्च 19-15 नॉमबर 2019 तक लाग रहेगा भारती क्रिके टीम के युवाब अले बास प्रित्वी शौक के लिए मुस्विते कम होने का नाम नहीं ले रही है भारती टीम में शांदार प्रदर्शन करके सुर्खियां पाने वाले प्रित्वी चोट के कारण पिछले काफी समय से टीम में वापसी नहीं कर पाए है अब वो डोप टेस्ट में फेल हो गए हैं जिसकी वज़े से उन्हें आठ महीने के लिए बैन कर दिया गया है प्रित्वी चोटिर होने के वज़े से वेस्टर नीस के खिलाब भाते टीम में जगा नहीं दी गई है उनका ये निलंबन 16 माज 2019 से शुरू हुआ है जो 15 नवंबर 2019 तक लागू रहेगा प्रित्वी चोट के यूरिन सैंपल में जो प्रतिबंदित परदार्त मिला है उसका नाम टर्बिट लाइन है इसका इस्तमाल कफ सिरफ में किया जाता है ये वाड़ा की प्रतिबंदित परदार्तों की सूची में शामिल है बता जा रहा है कि पृत्विशौ ने अंजाने में प्रदी बंदित पदार्थ का सिवन कर लिया था जिसके चलते उनका डोप टेस्ट पॉस्टि पाया गया ये दवाई आम तोर पर कफ सिरफ में पाय जाती है BCCI के मताबिक 16 जुलाई 2019 को पृत्विशौ को एंटी डोपिंग रूस वाईलेशन और BCCI एंटी डोपिंग रूस की धारा 2.1 के उलंगन का दोशी पाया गया पृत्विशौ ने इसके सेवन के इस्तिमाल की बात मानी है लेकिन साथ ही कहा कि उन्होंने खाशी रोकने के लिए कफ सिरफ का इस्तिमाल किया था बोड ने उनकी सफाई को स्विकार कर लिया है और माना कि शौ ने शारिक शमता बढ़ाने के तौर पर नहीं बलकि खांसी रोकने के लिए इस प्रतिबंदिस पदार का सिवन किया है हाला कि इस मामले में सभी तरह से विचार विमर्श करने के बाद यह तैक किया गया कि शौ को लापरवाही बरतने के लिए आठ महीने का बैंच घिलना होगा 19 वर्श के यूआ बलेवास प्रजिशो ने टीम इंडिया के लिए अब तक दो टेस्ट मैच खेले हैं उन्हें 2018 में वेस्ट इंडिस के खिलाफ हुए दो टेस्ट मैचों की सीरीज में पहली वार भारते टीम की तरफ से खेलने का मौका दिया गया उन्होंने अपने डेव्डियू टेस्ट मैच की पहली पारी में शतक लगा दिया और केरिविया टीम के खिलाफ 34 रंग की पारी खेल डाली इसके बाद इसी टीम के खिलाफ उन्होंने टेस्ट मैच में 70 और नाबा 33 रंग की पारी खेली यानि दो टेस्ट मैचों में उन्होंने 118.50 की आउसस से 277 बनाए जिसमें एक शतक भी शामिल था इसके बाद ऐसा माना जा रहा था कि वो टेस्ट मैच में भारत के बहतरीन ओपनर के तौर पर सामने आये हैं लेकिन चोटिल होने के वज़े से उन्हें फिर को टेस्ट मैच खिलने का मौका नहीं मिला वेस्टरनीस के खिलाफ उनका टीम में चैन तैमाना जा रहा था लेकिन वो चोटिल हो गए और एक बाद फिर से वो टेस्ट टीम में जगा नहीं बना पाए प्रित्वी शौ के लिए पिछला एक साल उनके करियर के लिहास से काफी उतार चड़ा भरा रहा है पिछले साल दिसमर में उस्टेलिया दौरे पर जब सब की नजरे उन पर थी तभी अभिहास मैच के दौरान फिल्डिंग करते हुए वो गंभी रूप से चोटिल हो गए थे उन्हें फीजियो वा स्पोर्ट स्टाफ मैदान से बाहर ले गए थे इसके बाद लम्बे समय तक वो मैदान से दूर है स्पोर्ट्स डेस्क डिडी निउस वहीं ऑलम्पिक पतक विजेता साक्षे मलिक के नजर अब 2020 में होने वाले टोक्यो ऑलम्पिक पर है साथ ही 26 वह से शाक्षी का कहना है कि उन्हें पिछली बार से बहतर प्रदर्शन करना है और अपने मैडल का रंग बदलना है लेकिन फिलहाल उनकी निगह ओलम्पिक के लिए क्वालिफाई करने पर लगी हुई है के लिए यह है कि सबसे पहले तो क्वालिफाई करना है फिर पूरा एक साल होगा थ्यारी के लिए और प्लैन बनाएंगे कि कौन सी कंट्री में जाके ट्रेनिंग करें और कौन से अपोनेंट्स आने वाले हैं किस-किस कंट्री ने क्वालिफाई किया तो पूरा प्लैन बना आपने अभियान की शुरुवात करेंगे महिलाई कल में पिछले कुछ समय से चोट के कारण कोड से दूर रहने वाली साइना नेवाल अगले महीने होने वाली विश्व चैंपेंशिप से पहले लह में आने की कोशिश करेंगी यहां पहले दौर में उनका सामना क्वालिफायर ख्लाडी चाइवान के साथ होगा वहीं पुरुश वर्ग में पांच्व वर्ता प्राप्त के दामी शुरिकांद पहले दौर में रैन पैंग बोस से भिड़ेंगे जबकि एचस प्रणाय के सामने हौंग कोंग के वौंग विंग की विंसिंट की चुनाती होगी समीर वर्म चांपेंशिप की तैयारियों का हवाला देते हुए थाइलेंड ऑपन से अपना नाम वापस लिया है सिंदू के लावा जापान की स्टार खिलाडी नोजुमी, ओकुहारा, अकेना, यामागूची और ताई जू यिंग ने भी थाइलेंड ओपन से अपना नाम वापस ले लिया है वहीं वैडमिंटन की एकल रैंकिंग में जापान के खिलाडियों का दबदबा देखने को मिला है पिछले कुछ समय से शांदा प्रदर्शन कर रही जापान की आकेना, यामागूची, विश्व की नमबर एक महिला वैडमिंटन खिलाडी बन गई है वहीं पुरुष एकल में जापान के केंटो, मुमोता, शीर्ष स्थान पर मजबूती से बने हुए है जापान ओपन के समी फाइनल तक पहुँचने वाले भारत के 20 साई परनीत, चार स्थान की चलाग के साथ, तॉप 20 खिलाडियों में शामिल हो गए है भारत की पीवी सिंदू पाचवें और साइना नहवाल आठवे स्थान पर परकरा रहे है जापान ओपन के समी फाइनल तक पहुँचने का फाइदा, भारतिय बैडमिंटन खिलाडी 20 साई परनीत को ताज़ा जारी बैडमिंटन रैंकिंग में मिला है परनीत चार स्थान की चलाग के साथ, मंगलवार को जारी रैंकिंग में 60 खिलाडियों में शामिल हो गए है जापान ओपन के पुर्ष एकल का खिताब जीतने वाले जापान के ही केंटो मुमता शीष स्थान पर मजबूती से बने हुए है महिला एकल में पिछले काफी समय से खिताब की तलाश में लगी स्टार खिलाडी पीवी सिंदू पांचे स्थान पर बनी हुई है साइना नेवाल, शीष दस में शामिर, दूसरी भारते खिलाडी हैं वो रैंकिंग में आठवे स्थान पर बरकरार हैं रैंकिंग में जापान के खिलाडियों का दबदवा देखने को मिला पिछले कुछ समय से शांदार प्रदर्शन कर रही जापान की आकेनी यामागूची विश्व की नमबर एक महिला बैडमिन टेंक लाडी बन गई है जापान ओपन की चैंपियन बनी जापान की यामागूची ने ताइपे के ताई जू यिंग को शीष स्थान से हटा कर अपने खारियर में पहली बार नमबर एक रैंकिंग हासिल कर ली जू यिंग अब दूसरे स्थान पर खिसक गई हैं उन्होंने लगबग एक साल बाद जाकर अपना पहला स्थान गमाया है इस्पेन की कैरोल लना मारिन दसने नमबर पर खिसक गई हैं पुरुष योगल में सात्विक सेराज रैंकी रेडी और चिराक शेटी दो स्थान के सुधार के 716 नमबर पर पहुंच गई हैं जबकि महिला योगल में अश्वनी पुनाप्पा और एंसिक की रेडी दो स्थान गिर का 2400 नमबर पर खिसक गई हैं विश्व योगल में पुनाप्पा और रैंकी रेडी दो स्थान उठकर 2300 नमबर पर पहुंच गई हैं जबकि प्रणोजेरी चौपला और एंसिक की रेडी दो स्थान गिर कर 2200 नमबर पर आ गए हैं स्पोर्स डेस्क डेडी निउस और अब टेनिस की करतो शुष भारतीय टेनिस खिलाडी प्रणोजेश गुनाश्वरन ने ATP लॉस को वो से टेनिस टॉर्नमेंट में जीत के साथ आगास किया है दुनिया के 90 नमबर के बाए हाथ के खिलाडी प्रणोजेश ने 67 नमबर के आस्ट्रेलिया के जॉन मिलमैन को 64 1662 से हराया यह मुकाबला एक घंटे और 49 मिलर तक चला प्रणोजेश ने 16 ब्रेक पॉइंट में से 5 का फायदा उठाया उन्होंने अपनी सर्विस पर 7 में से 3 ब्रेक पॉइंट भी बचाये और खिल समयतार में रुक एक छोड़स ब्रेक के लिए कहें जाएगा नहीं जदा सुर्द है